कंगना रनो तिन दिनू काफी चर्चा में रही है कोई भी बात हो कोई भी चर्चा हो कंगना हमेशा खुल कर सामने आई है सुशान की मौत के बाद कंगना बॉलिवुड से जुड़ी हर सामाजिक बुद्धे को लेकर आगे आई और अपनी बात रखी जिससे काफी लोग उनके विरोध में भी आए इसके साथ ही BMC की कारवाई को लेकर थी वो काफी चर्चा में रही है इसी के साथ कंगना अब काफी समय के बाद अपने काम पर लौटी है पार्च में लॉक्टाउन के बाद से ही कंगना की काम में ताललक चुका था लंबी ब्रेक के बाद एक बार फिट से अपने काम में वापस लौट चुकी है वहीं अब वो अपनी प्रोजेक्ट्स को शुरू करने साउथ इंडिया जा रही है जहां वो अपनी अपकमिंग फिल्म थलाईवी बाकी बची हुई शूटिंग को पूरा करेंगी पूरवे मुखे मंतरी जयल अलिता के जीवन पर बन रही फिल्म थलाईवी की शूटिंग कोरोना वाइरस की वजहा से रुकी हुई है और अब इस पर काम शुरू होने वाला है इस बात की जानकारी खुद कंगना ने अपने सोशल मीडिया पर दी है कंगना ने पोस्ट शेयर कर लिखा है आज बहुत ही खास दिन है साथ महीने के बाद अब मैं फिर से काम शुरू कर रही हूँ मेरे सबसे एहम प्रोजेक्ट हलाईवी के लिए में साउथ इंडिया जा रही हो इस महामारी के वक्त में आपके आशिरवात की आवश्यक्ता है अभी कुछ मॉर्निंग सेल्फीली है आशा है कि आप इन्हें पसंद करेंगे इसके बाद फैंस उनकी शेयर की हुई पिचर्स की खुब तारीव भी कर रहे हैं जिसमें वो स्माइल करती हुई बेहद खुब सुरत दिख रही है साथ ही फैंस कंगना के पोस्ट पर कमेंट कर उन्हें अपकमिंग प्रोजेक्ट के लिए शुब कामनाई भी दे रहे हैं उससे पहले भी कंगना थलाईवी फिल्म के लिए डान्स रिहलसल की पिचर सोशल मीडिया पर पोस्ट कर चुकी है इस पिचर में कंगना कोरिग्राफर के साथ स्माइल करती हुई खड़ी नज़र आ रही थी इन पिचर्स को देख कर लग रहा है कि लंबी फ्री के बाद वापस आने पर कंगना काफी खुश है